tamilnadu में भारी बारिश के चलते बीते चार दिनों में अलग अलग इलाकों में हुई घटनाओं में 25 लोगों की मौत हो गई है। इनमें से 17 लोगों की मौत coimbatore के पास एक दीवार ढह जाने से हुई। राज्य में बारिश से बिगड़े हालात को लेकर मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी ने राज्य सचिवालय में अधिकारियों के साथ बैठक की, जिसमें राहत और बचाव कार्य की समीक्षा की गई। मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी ने घटना पर दुख जताते हुए मृतक के परिवार को एक एक लाख रुपए मुआवजा देने का ऐलान किया है। तो पुडुचेरी और tamilnadu में जिस तरह से लगातार बारिश का दौर जारी है और जो मौसम विभाग ने यहाँ पर पूर्वानुमान जताया है, उसके मुताबिक बारिश लगातार जारी, लेकिन हालात बेकाबू होते चले जा रहे हैं tamilnadu में, जहाँ पर आपको बता दें कि जनजीवन पूरी तरीके से अस्त व्यस्त हो चुका है। लेकिन अब तक जिस तरह का नुकसान हुआ है, जिस तरह से तीन मकान यहाँ पर जमींदोज हुए हैं, उसमें सत्रह लोगों की मौत हो गई है और अब तक अगर देखें भारी बारिश के चलते तो पच्चीस लोगों की मौत हो चुकी है। तो के पलनीस्वामी मुख्यमंत्री ने यहाँ पर दुख व्यक्त किया है और मृतकों के परिवारों को एक एक लाख रुपए की मुआवजे का ऐलान किया गया है।